हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Technical Study ज्ञान के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, जहां पर हम लेकर आ गए बहुत ही बेहतरीन क्लास जो कि होने वाला भाई RRB NTPC और ग्रुप डी के लिए स्पेशल क्लास होने वाला, Practice Set नंबर थ्री होने वाला है। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं ntpc के फर्स्ट स्टेज के लिए, RRB NTPC first stage examination के लिए यहाँ पे जीके जीएस सीएसएफ सभी क्वेश्चन यहाँ पे हम लेकर आ रहे हैं, मिश्रित क्वेश्चन। साथ ही साथ आपको PDF आपको चाहिए तो बीच बिल्कुल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram channel का लिंक और व्हाट्सएप का ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पे जाके जुड़ सकते हो। तो बिल्कुल सभी लोग का मैं यहाँ पे स्वागत करता हूँ, ज़्यादा समय लेता नहीं हूँ, वीडियो को मैं स्टार्ट करूंगा। यदि पहली बार चैनल पर आओ तो कर लो अभी चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी पावरफुल कंटेंट बनाते रहते हैं। चलिए लेके चलते हैं आपको पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आके है, कह रहा है कि सिद्धू और कान्हू ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? संथाल, छोटा नागपुर, मुंडा और कोका। तो जल्दी से आंसर देंगे, जितने भी वीडियो देख रहे हैं सभी लोग यहाँ पे आंसर देते चले जाएंगे। बढ़ते हैं आगे, राइट आंसर की यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल क्या हो जाएगा, पहला राइट आंसर हो जाएगा संथाल। तो इसके एक्सप्लेनेशन की भी बात कर लेते हैं। तो संथाल विद्रोह कब आता, कभी कभी पूछ देता है कि संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो अठारह सौ पचपन से छप्पन में हुआ था, ठीक है। अठारह सौ पचपन और छप्पन में क्या हुआ था, संथाल विद्रोह हुआ था। और यह जो आदिवासी विद्रोही थे एक प्रकार के, जो कि शक्तिशाली विद्रोह माना गया था। और सिंधु और कौर इस विदेश इस विद्रोह के क्या थे, नेता थे। तो इस विद्रोह का विस्तार वीरभूम, बांकुरा, हाजीरबाग, भागलपुर तथा मुंगेर क्षेत्रों तक था, ठीक है ना। तो ये यहाँ से इतने सारे एक्सप्लेनेशन आपको मिल रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि छह परिवार हैं, A B C D E और एफ एक कतार में बने बने घरों में रहते हैं, ठीक है। तो बी के पड़ोसी एफ और डी हैं, डी के पड़ोसी ए और सी हैं, ए एफ या डी के बगल में नहीं रहता। ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ए एफ या डी के बगल में नहीं रहता, सी डी के बगल में नहीं रहता, तो एफ के बगल के पड़ोसी कौन होंगे, ठीक है ना। वीडियो को जरूर यहाँ पे शेयर करिएगा सभी लोग यदि कंटेंट अच्छा लगता है, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हैं, मोटिवेशन ज़रूर हमें मिलता है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे और आराम से आप लोग आंसर दे लेंगे, ठीक है। तो फटाफट फटाफट सभी का यहाँ पे आंसर आना चाहिए। लेके चलते हैं आपको राइट आंसर की तरफ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। बी और सी हो जाएंगे, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, बी और सी, एफ के बगल में बी और सी होंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है सभी को। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन सभी लड़के ईमानदार हैं और सुरिंदर ईमानदार है, निष्कर्ष आपको निकालना है, ठीक है।
इस जो यहाँ पे कथन दिए हैं इसको ध्यान से सबको संदर्भ पढ़ना है। कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, आपको विचार करना है। कथन सभी लड़के ईमानदार हैं और सुरिंदर ईमानदार है। बात समझ रहे हैं? निष्कर्ष क्या है? सुरिंदर एक लड़का है, सभी ईमानदार लोग लड़के हैं, केवल एक निर्गत होगा, केवल दो निर्गत होगा, केवल वन या या फिर या तो एक या तो निर, दो निर्गत होगा, या न तो एक होगा नहीं दो होगा। जल्दी से आंसर बताएं सभी लोग यहाँ पे जितने भी वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूँ बिल्कुल कथन अनुसार हमें चलेंगे। देखिए कसम यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए समझने की चीज़ें हैं, इसको आप कैसे समझते हो समझिए। यहाँ पे कह रहा है कि कथन जो है कि सभी लड़के ईमानदार हैं, ठीक है। चलिए भाई सभी लड़के मतलब मल्टीपल लड़के होंगे, एक गोला बना लीजिए यहाँ पे, और ये क्या है भैया, ईमानदार है, ठीक है। सभी लड़के क्या हैं, ईमानदार हैं। और कह रहा है कि सुरिंदर ईमानदार है, मतलब वो भी लड़का है, तो भैया यहाँ पे सुरिंदर हो गया, और सभी लड़के ईमानदार हैं मतलब यहाँ पे हो गया। कहने मतलब यही हो जाएगा कि यहाँ पे न तो फर्स्ट होगा और न ही सेकेंड होगा। बात समझ रहे हैं आप, न तो फर्स्ट होगा न तो सेकेंड होगा। सभी लड़के, सभी लड़के बात हो रही है, सिंगल की बात नहीं हो रही कि सुरेंद्र एक लड़का है या सभी ईमानदार लोग लड़के हैं, इस प्रकार से नहीं, ठीक है। तो बात समझ में आ रहा है सभी को। चलिए भाई तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है कि क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि एक समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल 180 वर्ग सेंटीमीटर और समांतर भुजाओं के बीच की जो दूरी है 15 सेंटीमीटर है। यदि समांतर भुजाओं में से एक 8 सेंटीमीटर है तो दूसरी भुजा की लंबाई कितनी होगी? 16 सेंटीमीटर होगी, 13 सेंटीमीटर होगी, 12 सेंटीमीटर होगी, 14 सेंटीमीटर होगी, ठीक है ना। तो फटाफट फटाफट सभी लोग आंसर देंगे, ठीक है। पाँच सेकेंड आपको हम यहाँ पे देख रहे हैं, आप लोग यहाँ पे आराम से फाइव सेकेंड में कर लोगे, ठीक है। सभी लोग आंसर देंगे भाई, वीडियो को पुश करके आंसर जरूर अपना आ, आ, कैलकुलेट करके उसके बाद राइट आंसर दे सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो भाई मान लेते हैं कि माना जो भुजा की लंबाई है वो क्या है, वो एक्स है, ठीक है। मान लेते हैं भुजा की लंबाई क्या है, एक्स है, ठीक है। और जस्ट वन मिनट भाई तू हट जा, ठीक है। कह रहा है कि माना भुजा की जो लंबाई है वो क्या है, एक्स है। समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है कितना यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे कह रहा है कि समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल हो जाएगा वन अपान टू हो जाएगा, होता है आपको पता है वन अपान टू होता है। तो समांतर चतुर्भुज भुजाओं का योग इनटू उसके बीच की दूरी यदि हम कर दें, कहने मतलब ये है कि हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। कैसे भाई, यहाँ पे लिख सकते हैं one eighty equal to one upon two x plus eight, ठीक है, इंटू फिफ्टीन, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आराम से सॉल्व हो जाएगा। कहने का मतलब क्या होगा, एट एक्स प्लस एट बाहर कर लीजिए, ठीक है, तो वन एट्टी इंटू टू कर लीजिए अपान फिफ्टीन कर लीजिए, ठीक है। जब इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेंगे ट्वेंटी फोर माइनस एट, कहने का मतलब क्या, सिक्सटीन सेंटीमीटर, तो इसमें सिक्सटीन सेंटीमीटर कौन सा है, ए है, ठीक है, मतलब one is the right answer हो जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है। समझ में आ गया सभी को भाई? चलिए समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि निम्न में से कौन अर्थव्यवस्था में तृतीयक क्षेत्र के घटक नहीं है? व्यापार, भंडारण, गैस एवं जलापूर्ति, सामुदायिक सेवाएं, ठीक है। जल्दी से आंसर देंगे भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे आ चुका है, सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे। पाँच सेकेंड आपके पास है, यस फाइव सेकेंड आपके पास है, जल्दी जल्दी आंसर देंगे भाई सभी लोग। चलिए भाई राइट आंसर की तरफ हम यहाँ पे चलेंगे तो बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, number three is the right answer हो जाएगा, गैस एवं जलापूर्ति, ठीक है ना। अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में सेवाओं के उत्पादन से संबंधित जो घटक शामिल होते हैं उसमें अतः इस सेवा इस सेवा क्षेत्र भी इसे क्या कहते हैं, सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। परिवहन एवं संचार, बैंकिंग, बीमा, भंडारण, व्यापार, सामुदायिक सेवाएं आदि क्या होते हैं, तृतीय क्षेत्र के प्रमुख घटक होते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीसरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। चलिए मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि किसी विद्यालय में लड़कों और लड़कियों की संख्या अनुपात तीन संबंधित दो हैं, यदि बीस परसेंट लड़के तथा चालीस परसेंट लड़कियां हैं छात्रवृत्ति प्राप्त करते हैं तो छात्रवृत्ति प्राप्त न करने वाले विद्यार्थियों की संख्या आपको बतानी है, आपको उसका परसेंटेज आपको बताना है। तो आपके यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, बिल्कुल चूज करके बताएं, वीडियो को पुश कर दीजिए, सॉल्व कीजिए, उसके बाद आंसर दीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए बढ़ते हैं आगे राइट आंसर की तरफ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, number two is the right answer हो जाएगा। सेवेंटी टू परसेंट किस प्रकार से होगा उसको भी यहाँ पे करके देखेंगे, ठीक है। तो आ, बिल्कुल यदि मैं यहाँ पे क्या करूँ कि मान लेते हैं कि कुल विद्यार्थियों की संख्या भाई हंड्रेड परसेंट में सेवेंटी पूछ रहा है यहाँ पे परसेंटेज, ठीक है ना। तो माना कुछ कुल विद्यार्थियों के, ना कि छात्रों और छात्राओं की, कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी हो जाएगी, हंड्रेड मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब हंड्रेड मान लेते हैं तो तब हम क्या करेंगे, लड़कों की संख्या निकाल लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, three upon three plus two, ठीक है, इंटू हंड्रेड। जब इसको आप सॉल्व करते हैं तो क्या मिल जाएगा आपको, सिक्सटी मिल जाएगा, ठीक है। ये हो गया लड़कों की संख्या। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, लड़कियों की संख्या निकाल लेते हैं। तो सीधी सी बात है, हंड्रेड माइनस सिक्सटी कर दीजिए, कितना आ जाएगा, फोर्टी, ठीक है, फोर्टी आ जाएगा किसका, लड़कियों की संख्या। अब हम पढ़ते हैं आगे छात्रवृत्ति की तरफ। तो छात्रवृत्ति प्राप्त न करने वाले लड़कियों की संख्या निकाल लेते हैं, ठीक है, जो प्राप्त छात्रवृत्ति नहीं प्राप्त किए तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी इंटू हंड्रेड माइनस का ट्वेंटी अपान कितना हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, फोर्टी एट, ठीक है ना। ये हो गया भैया कौन सा, लड़कों की संख्या जो कि छात्रवृत्ति प्राप्त नहीं कर रहे थे। अब लड़कियों की संख्या निकाल लेते हैं जो छात्रवृत्ति प्राप्त नहीं कर रही हैं, ठीक है। तो हो गया चालीस इंटू कितना हो जाएगा, हंड्रेड का माइनस चालीस के अपान हंड्रेड, ठीक है। तो इसको जब आप सॉल्व कर लोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, ठीक है, ट्वेंटी फोर हो गया। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, छात्रवृत्ति प्राप्त न करने वाले कुल विद्यार्थियों की संख्या कितना हो जाएगा, फोर्टी एट निकला था प्लस ट्वेंटी फोर निकला था, कितना हो गया यहाँ पे सेवेंटी टू हो गया। सीधी सी बात है। तो यहाँ पे आप निकाल लोगे तो अविष्ट प्रतिशतता निकाल लो तो seventy two upon hundred into. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपको मान बताना है, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे इन टोटल का मान आपको बताना है, जल्दी से यहाँ पे बताएं। बिल्कुल भागू जोगा भी लगा सकते हैं, शॉर्ट ट्रिक भी लगा सकते हैं, जिस प्रकार से आप लोग कर लें। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बोर्ड मास ही लगाना है, ठीक है। यदि बोर्ड मास को लगाते हैं, वीडियो को पुश कीजिए, आंसर सॉल्व कीजिए, उसके बाद आंसर दीजिए, कमेंट जरूर करिए, ठीक है। तो यहाँ पे यदि आपको राइट आंसर की तरफ हम चलेंगे तो जब यहाँ पे बोर्ड मास लगाते हो, ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लेन करने की जरूरत आई थिंक नहीं होगा। क्या निकल के आता है, टू निकल के आएगा, ठीक है ना। टू निकल के आपको यहाँ पे आ जाएगा कितना, ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। इसका जो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा, करके देख लेना। बोर्डा मास यहाँ पे लगेगा, बोर्ड मास, ठीक है ना, बोर्ड मास लगेगा। आई थिंक आप लोग समझ रहे होंगे बोर्ड मास को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन आ क्या है, कह रहा है कि एक डाकिया घर से श्री सिंह के घर पहुंचने के लिए उत्तर दिशा में सात किलोमीटर चलता है। तो सबसे पहले यहाँ पे जब दिशा वाली बात आ गई ना, तो इस ग्राफ को बना लो आप सभी लोग। यहाँ पे क्या हो जाएगा, उत्तर होता है, पश्चिम होता है, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, दक्षिण होता है, यहाँ पे यहाँ पे पूर्व होता है, पूरब होता है, और यहाँ पे पश्चिम होता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है, उत्तर, पूरब, दक्षिण और पश्चिम होता है, ठीक है। इसको बना के उसके बाद यहाँ पे डायग्राम बनाएंगे तभी आप कर पाओगे, ठीक है। कह रहा है कि एक डाकिया घर से श्री सिंह के घर की तरफ, किसके घर की तरफ, श्री सिंह के घर के पहुंचने के लिए उत्तर दिशा में सात किलोमीटर चला, फिर अपने बाएं घूमकर चार किलोमीटर चलकर श्री कुमार के घर पहुंचा, वहां से फिर दाईं ओर मुड़ गया, घूमकर तीन किलोमीटर चलकर श्री शर्मा के घर पहुंच गया। तो श्री शर्मा और श्री सिंह के घरों की दूरी आपको बतानी है, ठीक है। तो वीडियो को पुश कर दीजिए, उसके बाद आंसर हमें दीजिएगा और हम बढ़ेंगे राइट आंसर की तरफ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा क्या होगा, पहला होगा पाँच किलोमीटर होगा, ठीक है ना, पाँच किलोमीटर होगा। बात को समझ रहे हैं आप सभी लोग, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसको कैसे होगा। देखिए डाकिया निकला डाकघर से, ठीक है ना, क्या हुआ भैया, मान लेते हैं यहाँ पे ये पॉइंट ए है, यहाँ से डाकिया निकला, ठीक है, और वो क्या किया, बी की तरफ गया, मतलब कहाँ, श्री सिंह के घर पहुंचा बी पे, ठीक है। श्री सिंह की घर तरफ पहुंचा कितना भैया, सेवन किलोमीटर ना, कितना कर रहा है भैया, सेवन किलोमीटर यहाँ पे चल के गया, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, कि पहुंचने के लिए उत्तर दिशा में सात किलोमीटर चला, फिर बाएं ओर घूम के मुड़ गया, मतलब कितना हुआ, चार किलोमीटर अपने लेफ्ट घूम गया, कितना, चार किलोमीटर, ठीक है ना। तो यहाँ पे पहुंच के श्री कुमार के घर पहुंच गया भाई, श्री कुमार के घर पहुंच गया, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए ए सी पॉइंट, ठीक है, श्री कुमार पे पहुंच गया। फिर क्या किया, वहां से दाईं ओर घूम के, मतलब अपने राइट घुमा, भाई इधर से इसका राइट इधर होगा, राइट घूम के कितना निकल गया, तीन किलोमीटर, ठीक है। श्री शर्मा जी के घर पहुंच गया, मान लीजिए इसको डी मान लेते हैं। फिर वहां से पूछ रहा है कि भैया यहाँ से और यहाँ की दूरी, मतलब ये चीज़ पूछ रहा है, ठीक है ना, इसी चीज़ को आपको बताना है। तो यहाँ पे बिल्कुल आप यहाँ पे क्या करोगे, पाइथागोरस का प्रमेय लगा सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, D B equal to under root D C का स्क्वायर प्लस सी बी का स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, under root sixteen plus nine equal to under root twenty five, कहने मतलब क्या, पाँच किलोमीटर, ठीक है। राइट आंसर आ गया भाई वन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि गैर शहरी अचल संपत्तियों से प्राप्त कर किस प्रकार का कर होता है, प्रत्येक प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर, विनियामक कर, उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दीजिए भाई, वीडियो को पुश करके आप थिंक करके भी आंसर दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे यदि हम राइट आंसर की बात करते हैं ज़्यादा, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, जल्दी से राइट आंसर वन हो जाएगा, प्रत्यक्ष कर कहलाता है, ठीक है ना। गैर शहरी जो अचल संपत्तियों से प्राप्त कर वो क्या होता है, प्रत्यक्ष कर कहलाता है। किसी कर का जो प्राथमिक भार अर्थात कर राशि जमा करने का जो दायित्व जिस व्यक्ति या संस्था पर हो और अंतिम रूप से कर उसी व्यक्ति या संस्था द्वारा चुकाया जाए तो उसे क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष कर कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि सीमा पूनिया किस खेल से संबंधित है, एथलीट से, क्रिकेट से, बॉक्सिंग से और शूटिंग से, ठीक है। जल्दी से आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पे है, वीडियो को पुश करें उसके बाद कमेंट करें, ठीक है ना। तो जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे। बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एथलीट से है, किसके भाई, एथलेटिक्स से हैं। कौन भाई, सीमा पूनिया क्या है, एथलेटिक्स से हैं, जो भारत के महिला डिस्कस थ्रोअर, कौन सा डिस्कस थ्रोअर हैं, ठीक है ना। वर्ष 2018 में, कब भाई, 2018 में के राष्ट्रमंडल खेलों में इन्होंने कौन सा सिल्वर, कौन सा भाई, सिल्वर जीता था इन्होंने, ठीक है ना। समझ रहे हो क्या है ये, इस बात को भी याद रखिएगा। ये भाई डिस्कस, ये क्या है, डिस्कस थ्रोअर है, ठीक है ना, डिस्कस थ्रोअर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपकी स्क्रीन पे बहुत ईजी है, कह रहा है कि यदि यदि मल्टीप्लाई का जो अर्थ है, वन मिनट इसको थोड़ा नीचे लेते हैं, कह रहा है यदि मल्टीप्लाई का जो अर्थ है पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव है, प्लस है, और प्लस का अर्थ है डिवाइड है और माइनस का अर्थ है मल्टीप्लाई, और यहाँ पे क्या है डिवाइड का अर्थ है माइनस, तब यहाँ पे आपको इसको सॉल्व करना है। कहने का मतलब ये कि जितने भी यहाँ पे सिंबल्स दिए हुए हैं मल्टीप्लाई का, माइनस का, प्लस का, डिवाइड का, सभी को यहाँ पे चेंज करके इसको सॉल्व कर दीजिए, भागो जोड़ लगा के ना, बोर्ड मास लगा के, ठीक है। चलिए भाई फटाफट बताएंगे राइट आंसर, बहुत ईजी यहाँ पे राइट आंसर होगा, बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर की तरफ चलेंगे। आप लोग क्या करिए, वीडियो को पुश करके उसके बाद राइट आंसर दीजिएगा, जिससे आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टी सेवन बाई फाइव हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है ना, दूसरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि निम्नलिखित ओके ओके हाँ जी समझ में आ गया ना सभी को, ये तो पूरा एकदम इजी था ना भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में लुप्त संख्या आपको ज्ञात करना है, ठीक है ना। लुप्त संख्या आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे, सभी लोग फटाफट वीडियो को पुश कर दीजिएगा, उसके बाद राइट आंसर दीजिएगा, ठीक है ना। वीडियो को पुश करेंगे उसके बाद राइट आंसर दीजिएगा, बहुत ईजी है, ठीक है। अब देखिए फटाफट फटाफट सभी लोग का आंसर आना चाहिए भाई, सभी लोग का आंसर आना चाहिए, ठीक है ना। चलिए भाई, चलिए बहुत ही अच्छे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं किस प्रकार से इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पहले स्तंभ में देखिए कितने कॉलम है, मतलब कितने कॉलम है, column one, column two, column three में ये विलुप्त संख्या है, इसी को आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि स्तंभ में टेन प्लस ट्वेंटी एट और एटीन प्लस ट्वेंटी, मतलब इस प्रकार से करेंगे कि टेन को ट्वेंटी एट के साथ, एटीन को ट्वेंटी के साथ कर लेंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं क्या आ जाएगा, यहाँ पे यदि हम लिखना चाहें इसे ईजिली तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ten, ten plus twenty eight equal to ten plus twenty, ठीक है। इसको जब सॉल्व कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, थर्टी एट, ठीक है, थर्टी एट आ गया। दूसरे स्तंभ में देखिए six plus thirty four equal to fourteen plus twenty six कर दीजिए, ठीक है ना, बात समझ रहे हैं, सिक्स का इसके साथ, इसका इसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे जो निकल के आएगा कितना है, निकल के आएगा फोर्टी, ठीक है, फोर्टी निकल के आ रहा है अंतर। अब उसी ठीक उसी प्रकार क्या हो जाएगा, इसका इसके साथ और इसका इसके साथ। कहने मतलब ये हो गया कि आप यहाँ पे लिख सकते हो नाइन प्लस, ये आपको निकालना है इक्वल टू इस प्रकार से करें नाइन प्लस जिसे निकालना है क्वेश्चन मार्क और सेवनटीन प्लस थर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो इसको हमें निकालना है उसको बाहर कर लीजिए और यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन माइनस का नाइन इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर्टी। कहने का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे तीसरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ये दिया हुआ है, बहुत प्यारा सा, इसका वर्गमूल आपको बताना है, बहुत इजी तरीके से कर सकते हो। वीडियो को कर दो पोस्ट, उसके बाद आप लोग कमेंट करके सॉल्व करके आंसर बता सकते हो। तो यहाँ पे करना क्या है आपको, देखिए कुछ इस प्रकार से है, two seven two plus one two eight और दूसरे कोष्टक में क्या हो जाएगा, टू सेवन टू माइनस का वन टू एट, ठीक है। कहने का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे ये कुछ आपको प्रतीत हो रहा है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, A square minus B square का equal to A plus B, ठीक है, equal to A plus B और ए माइनस बी का आपको फार्मूला याद आ गया, ठीक है। बिल्कुल उसी पे आप पुटअप कर दीजिए, आपको राइट आंसर आ जाएगा 240, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। तो निम्नलिखित में से कौन पंचतंत्र के लेखक हैं? रसखान, विष्णु शर्मा, अमर सिंह, विशाख दत्त, ठीक है। जल्दी से आंसर करके बताएं भाई, तुरंत आंसर आना चाहिए तो इसका। तो यहाँ पे यदि हम राइट आंसर की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल विष्णु शर्मा जी, ठीक है ना, विष्णु शर्मा जी हो जाएगा। Number two is the right answer हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन भी सुनते चलेंगे। तो इसकी जो रचना गुप्त काल में हुई थी, कब हुई थी? गुप्त काल में हुई थी। वहीं रसखान क्या किए थे, रसखान की यदि हम बात करें तो ये प्रेम वाटिका की रचना है, ठीक है। रसखान किसकी रचना है? प्रेम वाटिका की। अमर सिंह ने अम, अमर कोश की रचना की थी और विशाखा दत्त ने मुद्रा मुद्रा राक्षस की रचना की थी, ठीक है। तो यहाँ से इतने सारे एक्सप्लेनेशन आपके लिए आ रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। कह रहा है कि वृहद, ठीक है, डैश वृहद हिमालय में स्थित एक ठंडा रेगिस्तान है। जल्दी से यहाँ पे बताइए, चार ऑप्शन आपके पास हैं। वीडियो तुरंत पुश कीजिए, सोचिए, उसके बाद आंसर दीजिए, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे भाई, ठीक है ना, सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे, बहुत इजी है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। तो बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, लद्दाख, ठीक है, Ladakh is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि कोई घन दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर छः सौ तिरसठ तथा तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर सात सौ चौदह हो जाता है, तब दर प्रतिशत प्रतिवर्ष हैं लगभग कितना आएगा। यहाँ पे चार ऑप्शन आपके पास है, वीडियो को पुश कर दीजिए और आंसर दीजिए। यदि वीडियो अच्छा लग रहा है, यदि अभी तक आप बने हुए लास्ट वीडियो लास्ट क्वेश्चन तक, तो वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और पहली बार चैनल पे आओ तो कर लो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे पावरफुल कंटेंट बनाते रहते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे आंसर आपका आ जाना चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो उसको किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, देखिए, ठीक है। यदि आप सॉल्व कर रहे हो तो वीडियो पुश करके सॉल्व कर लो, ठीक है। उसके बाद ही हमारे सॉल्यूशन पर आना, वैसे हम आपको सॉल्व करके बताते हैं जिसको नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम निकालें इसको तो मान लेते हैं, माना जो दर है, जो रेट है, जो दर है आर परसेंटेज है, ठीक है। और जो धनराशि है, धनराशि को मान लेते हैं कि भैया पी है, ठीक है ना, पी है। तब प्रश्नानुसार यदि हम चक्रवृद्धि मिश्रधन निकालना चाहें तो आपको पता है कि one plus R upon hundred होता है, प्लस के अपान समय टी, ठीक है, ये आपको पता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप लिख सकते हो चक्रवृद्धि मिश्रधन कितना है, three six seven three three करके निकाल लो तो पी ठीक है, P one plus R upon hundred, time कितना ले रहा है टू, ठीक है ना, समय कितना लग रहा है यहाँ पे टू लग रहा है। तो यहाँ पे इसको सेल्व कर सकते हो, इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और उसके बाद दूसरा इक्वेशन भी बनेगा भाई, इसके लिए बनेगा, तो seven one four P one plus R upon hundred, ये कितना ले रहा है थ्री ले रहा है, इसको मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। अब समीकरण एक से समीकरण दो में क्या करते हैं, भाग दे देते हैं। जब इसको भाग देंगे मतलब सेवन फोर अपान क्या हो जाएगा, सिक्स सेवन थ्री हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा one plus R upon hundred हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे आप जब इसको, तो आपका आएगा यहाँ पे बिल्कुल दूसरा राइट आंसर हो जाएगा सिक्स के अपान वन बाई फोर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, अठारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि 180 प्रति किलोग्राम और 280 प्रति किलोग्राम लागत वाली दो किस्म की चाय किस अनुपात में मिला दी जाए कि प्राप्त जो मिश्रण है वो रुपया 320 प्रति किलोग्राम की दर पर बेचने पर 20% का लाभ अर्जित हो जाए, ठीक है। बताएंगे भाई, वीडियो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे वीडियो को पुश कर दीजिए, आंसर दीजिए भाई। तो हम बढ़ते हैं आगे, बताते हैं। मान लेते हैं कि रुपया 180, ठीक है, तथा 280 प्रति किलोग्राम वाली चाय को x और y kilogram के अनुपात में मिलाया जाता है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं आराम से कि 180x plus two eighty y is equal to x plus y into three twenty, तो यहाँ पे हो जाएगा इंटू हंड्रेड अपान क्या हंड्रेड प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी हो जाएगा। इसको जो आप सॉल्व कर लेंगे कैसे भैया, आप जानते हो कि क्रय मूल्य, क्रय मूल्य इक्वल टू होता है विक्रय मूल्य, ठीक है, विक्रय मूल्य इंटू हंड्रेड और हंड्रेड इंटू लाभ, ठीक है, आपको पता ही है, ठीक है। बिल्कुल इसको यहाँ पे पुटअप कर दीजिए। जब इसको आप पुटअप कर देते हैं और इजीली इसका जो राइट आंसर आ जाता है एक्स और वाई के संबंध में कितना आता है, टू संबंध थर्टीन, मतलब दो संबंध तेरह आ जाता है। यहाँ पे कौन सा है, दो संबंध तेरह, फोर, ठीक है, four is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि निम्नलिखित उत्तर आकृतियों में से आ, में कौन सा घन दिए गए प्रश्न आकृति में खुले घन के बना के तरह बनाया नहीं जा सकता। प्रश्न आकृति आपको यहाँ पे दी हुई है, आपको यहाँ पे सोच के बनाना है, ठीक है, ध्यान से बनाना है, आराम से बनाना है। वीडियो को पुश कर दीजिए, बनाइए कॉपी पे, उसके बाद राइट आंसर दीजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन को फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ, कह रहा हूँ निम्नलिखित उत्तर आकृतियों में कौन सा घन दिए गए प्रश्न आकृति में खुले घन से बिना नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एकदम ध्यान से यदि हम समझना चाहेंगे तो यहाँ पे देखिए कि जो उत्तर आकृति है, ध्यान से समझिएगा, उत्तर आकृति थ्री और थ्री में यदि हम ध्यान से देखें, थ्री वाले को ध्यान से देखिएगा, इसको ध्यान से देखिएगा, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये, ठीक है ना, ये और ये, ठीक है, क्या है, संलग्न फलक पे आ जा रहा है, ठीक है। कहने का मतलब ये क्या हो गया, इसका विपरीत चला जा रहा है, ठीक है, और ये चला जा रहा है इसके साथ, ठीक है, तो ये किसके साथ जाएगा, इसके साथ जाएगा, ठीक है, इनका पार्ट हो जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि यहाँ पे तीसरा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आकृति थ्री गई, जो आकृति थ्री है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि बौद्ध भिक्षु किस ऋतु में उपदेश देना बंद कर देते हैं। जल्दी से बताएं, यहाँ पे चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे, ज़्यादा समय लेना यहाँ पे लगना नहीं चाहिए। तो राइट आंसर की तरफ चलेंगे और साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन की हम बात करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका three is the right answer हो जाएगा, वर्षा ऋतु, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, वर्षा ऋतु। देखिए बौद्ध में भिक्षु वर्षा ऋतु में क्या देते हैं, उपदेश नहीं देते हैं। वे एक स्थान गुफाओं पर एकत्रित होकर पूरे वर्ष में गलती से किए गए अपराधों के लिए क्षमा याचना करते थे। यह क्रिया पबरन कहलाती थी। क्या कहलाती थी, पबरन कहलाती। तो यहाँ से इतने सारे एक्सप्लेनेशन भी बन रहे थे। सो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई नई ऊर्जा नए उत्साह के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए।